Affiliate marketing course के इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि क्या प्रॉब्लम्स या इश्यूज हैं जो Affiliate Marketing में मर्चेंट्स को आ सकते हैं, मतलब बिजनेसेस को आ सकते हैं और एफिलिएट्स को भी आ सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है because अगर आप वो इश्यूज और प्रॉब्लम्स के बारे में पहले ही जान लोगे तो आप अपने एफिलिएट प्रोग्राम को उन प्रॉब्लम से बचा सकते हो, और अगर आप एफिलिएट हो तो आप सही डिसीजन लेके सही कंपनीज के संग जुड़ के और अपनी करियर ग्रोथ को और तेजी से आगे लेकर जा सकते हो। तो दोस्तों चलते हैं और सीखते हैं कि दोस्तों वैसे तो बहुत सारी प्रॉब्लम हर बिजनेस में, हर इंडस्ट्री में होती है। Affiliate Marketing इंडस्ट्री के अंदर भी कई सारी प्रॉब्लम्स प्रोग्राम्स में कंपनीज को आती हैं और एफिलिएट्स को आती हैं, मगर हम आज बात करेंगे कुछ मोस्ट कॉमन और इम्पॉर्टेंट इश्यूज के बारे में जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कंपनी और एफिलिएट दोनों को ही जानना। आइए आगे समझते हैं। सबसे पहली जो प्रॉब्लम है और जो इशू है वो है फ्रॉडलेंट एफिलिएट्स का। दोस्तों फ्रॉडलेंट एफिलिएट्स कौन होते हैं? ये कौन होते हैं? ये वो एफिलिएट्स होते हैं जो फ्रॉड तरीके यूज करते हैं कमीशन कमाने के लिए किसी भी एफिलिएट प्रोग्राम से, ठीक है। इनको बोला जाता है फ्रॉडलेंट एफिलिएट्स, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ फ्रॉड अलग-अलग गलत तरीके, अनएथिकल तरीके लोग यूज करते हैं, जैसे कि spamming, squatting, faking the number of clicks, ठीक है, स्टोलन क्रेडिट कार्ड्स या परचेजेस दिखाना, इस तरीके की अलग-अलग ऐसी अनएथिकल एक्टिविटीज़ ये लोग करते हैं जिसकी वजह से इनको इस कैटेगरी के अंदर डाल दिया जाता है। तो अगर आपको अपने प्लेट अपने एफिलिएट प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाना है और अनएथिकल चीज़ों से बचाना है और आपको नुकसान नहीं झेलना कि पता लगा आपने कमीशन वगैरह तो दे दी और पता लगा जन एक्चुअल में तो सेल्स हुई नहीं थी, या एफिलिएट प्रोग्राम में क्या होता है कि हम स्टार्टिंग में पैसा दे देते हैं कि हम आगे चल के कमाएंगे, मगर पता लगता है कि यहाँ पर तो उन्होंने चीज़ दिखा दी, अपना पैसा ले लिया और आगे चल के वो चीज़ हमारे लिए जीरो हो गई, हमारे को आगे उससे बिजनेस ही नहीं आ रहा, तो लॉन्ग टर्म में घाटा होगा। तो इसलिए आप अगर एफिलिएट प्रोग्राम स्टार्ट करने जा रहे हैं, स्टार्ट कर रहे, कर चुके हैं, तो इस बात का तो बहुत आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आइए आगे समझते हैं। अब दोस्तों फ्रॉडलेंट एफिलिएट्स का जो इशू है ये कैसे आप इसको अवॉइड कर सकते हो, बचा सकते हो, बच सकते हो आप इससे। सबसे पहले तो आप अपनी वेबसाइट के अंदर मेंशन करो टर्म एंड कंडीशंस के अंदर कि किस तरीके की ट्रांजैक्शंस या एक्शंस ही वैलिड माने जाएंगे, किसी और तरीके से अगर सेल वेल आएगी तो उसको वैलिड नहीं माना जाएगा। ये सब चीज़ों को आपको अपने टर्म एंड कंडीशन में मेंशन करना पड़ेगा ताकि कल को कोई भी ऐसा इशू आपके, आपके नज़र में आता है तो आप पेमेंट्स वगैरह रोक सकते हो। दूसरा, चेक एफिलिएट वेबसाइट और सोशल मीडिया। किसी भी एफिलिएट को जब आप ऑन बोर्ड करते हो तो कम से कम उसकी वेबसाइट या उसकी प्रेजेंस सोशल मीडिया पे ये चीज़ें तो आपको देखनी चाहिए ऑथेंटिसिटी के लिए। थर्ड है दोस्तों, कम्युनिकेट विद एफिलिएट। आपको अपने एफिलिएट से रेगुलर बेसिस पे टाइम टू टाइम कम्युनिकेशन वगैरह रखना चाहिए ताकि आप और उनके बीच का जो क्लैरिटी हो, ट्रांसपेरेंसी हो, वो बेहतर हो, ठीक है, बॉन्डिंग स्ट्रांग हो।
चौथा है make your own black list, fraud list, fraud affiliate list, क्योंकि जब आप इस बिजनेस में आओगे तो आप हज़ारों एफिलिएट से लॉन्ग टर्म के अंदर मिलोगे, तो उसमें से आपके संग इस तरीके के लोग भी टकराएंगे, तो उनको टाइम टू टाइम आप अपनी ब्लैक लिस्ट में या अपनी फ्रॉड एफिलिएट लिस्ट के अंदर डालते जाइए, आपका खुद का एक डाटा बनता जाएगा जो आपको आगे चल के बेनिफिट देगा। दोस्तों पांचवा जो तरीका है वो है कि आपको अपने खुद के डाटा को में भी चेक करना है। डाटा में चेक करने का मतलब क्या है कि क्या आपको अपने इस प्रोसेस में या प्रोग्राम में कोई अनयूजुअल एक्टिविटी लगती है कि ऐसा तो होता नहीं था, अचानक से ऐसा कैसे होने लग गया, एकदम से इतना ट्रैफिक कैसे आ गया, तो तो आता नहीं था, या कोई आपको कुछ चेंज दिख रहा है तो अपने डाटा को, अपने एनालिटिक्स को आप मॉनिटर करो। कोई भी आपको अनयूजुअल या गलत प्रैक्टिस या कुछ भी चेंज लग रहा है तो उसको आप डीप में जाके देखो कि कहीं वो कोई अनएथिकल एक्टिविटी की वजह से तो नहीं हो रहा, कोई आ, मतलब इररेलेवेंट ट्रैफिक ये सब चीज़ें तो नहीं आ रही, क्लिक्स तो नहीं आ रहे, तो उन सब के ऊपर भी आपको एक चेक रखना पड़ेगा। वो भी एक तरीका है कि आप सेफ साइड हो सकते हो। अब आगे चलते हैं, समझते हैं ऑटोमेटिक अप्रूवल्स। दोस्तों ऑटोमेटिक अप्रूवल्स क्या होते हैं? ऑटोमेटिक अप्रूवल्स का मतलब है अब कोई एफिलिएट आपके प्रोग्राम के लिए अप्लाई करता है तो एक फॉर्म होता है जिसको भरता है और वो अपनी सारी डिटेल भर देता है, तो ऑटोमेटिकली आपका सॉफ्टवेयर है वो सब चीज़ों को देखता है कि अच्छा ये सब चीज़ आ गई और उसको अप्रूवल दे देता है। तो ये चीज़ ना आपको ऑटोमेटिक ये जो अप्रूवल्स हैं इसको आपको बंद करना होगा या कम करना होगा, या इसके बाद भी एक और आपको चेक रखना पड़ेगा। क्यों दोस्तों, आप भी चाहोगे कि नंबर ऑफ एफिलिएट्स अगर आपके संग ज़्यादा जुड़ रहे हैं मगर काम के एफिलिएट्स तो बहुत कम है, तो उस भीड़ को इकट्ठा करके भी क्या फ़ायदा। तो जो भी एफिलिएट्स आपके लिए आपके पास अप्लाई करेंगे आपको उनकी वेरिफिकेशन स्क्रीनिंग ज़रूर करनी चाहिए, ताकि आप उन एफिलिएट्स को अपने प्रोग्राम के अंदर एंटर करें जो आपके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, जो उसके लिए एसेट साबित हों, ना कि वो इनएक्टिव हों या कुछ कर नहीं पा रहे या कोई इलीगल या अनएथिकल एक्टिविटी में वो आ, कर रहे हो आपके प्रोग्राम के अंदर। तो इसलिए ये अगर आप वेरिफिकेशन स्क्रीनिंग से करोगे तो ये पॉसिबल है। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं दोस्तों। यहाँ पर आता है ऑटोमेटिक डिक्लाइन। अब ऑटोमेटिक अप्रूवल तो है मगर ऑटोमेटिक डिक्लाइन से भी आपके प्रोग्राम को घाटा हो सकता है। कई बार क्या होता है, कुछ कंपनीज के बेसिक प्रोटोकॉल्स होते हैं कि इन क्राइटेरिया को तो एफिलिएट को करना ही पड़ेगा तभी हम इसको अपने एफिलिएट प्रोग्राम में अप्रूवल देंगे, नहीं तो उसकी जो एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जाएगी, डिक्लाइन कर दी जाएगी। मगर अगर आप उनकी वेरिफिकेशन खुद कर रहे हो, उनका पोर्टफोलियो वगैरह खुद अच्छे से चेक कर रहे हो और उनका पोटेंशियल देख रहे हो, तो आप उनको अगर कुछ एक ज़्यादा पैरामीटर की वजह से उनका प्रोफाइल नहीं भी मैच हो रहा, वो डिक्लाइन हो सकता है, बट आप अप्रूवल दे रहे हो पोटेंशियल देखते हुए, क्योंकि जो चीज़ आप देख सकते हो सॉफ्टवेयर नहीं देख सकता। सॉफ्टवेयर तो उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता है जो आपने दे रखी हैं। तो इसलिए बहुत सारा टैलेंटेड जो एफिलिएट्स हो सकते हैं वो मिस हो जाते हैं या वो प्रोग्राम के संग ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए ऑटोमेटिक अप्रूवल के साथ साथ ऑटोमेटिक डिक्लाइन भी नहीं होना चाहिए, या कम से कम दूसरा एक चेक ज़रूर स्टेप होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कुकी स्टफिंग। अब दोस्तों कुकी स्टफिंग क्या होती है? अब affiliates use cookie stuffing technique. ये कुकी स्टफिंग टेक्निक क्या होती है दोस्तों? इसमें उनको उस सेल्स की कमीशन भी मिलती है जो उन्होंने की ही नहीं। अभी कैसे है? यहाँ पर जो फ्रॉडलेंट एफिलिएट्स होते हैं ये कुकी स्टफिंग टेक्निक के थ्रू कुकीज को यूजर के ब्राउजर के अंदर प्लेस कर देते हैं। अब वहां पर क्या होता है कि जैसे ही उस पर अगर अगर यूजर ने उस पर क्लिक नहीं भी करा उसके एफिलिएट लिंक के ऊपर, फिर भी अगर सेल होती है तो वो उसकी कमीशन मानी जाती है, उसकी सेल मानी जाती है और उसको कमीशन मिल जाता है। अब ये होता कैसे है? देखो, Affiliate Marketing की जो कंपनी है, एफिलिएट सॉफ्टवेयर काम कैसे करते हैं? एक एफिलिएट लिंक होता है किसी भी एफिलिएट का। मान लो मैं एक एफिलिएट हूँ, एक पर्सन और एफिलिएट है, हम दोनों सेम प्रोडक्ट बेच रहे हैं। अब एक यूज़र ने 10 दिन पहले मेरा आ, कोई वीडियो देखा या कोई ऐड देखा, उस पे लिंक पे मेरे क्लिक करा और उसने वहाँ पर आ, जाके प्रोडक्ट वगैरह देखा बट बाय नहीं करा। और 10 दिन के बाद एक और पर्सन है, उसके एफिलिएट लिंक पे गया, सेम कंपनी सेम प्रोडक्ट, और वहाँ से उसने बाय कर लिया। तो यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं, ये कंपनी की पॉलिसी के ऊपर डिपेंड है। पहला कि जो लास्ट एफिलिएट लिंक जिस पे क्लिक होकर बाय हुआ था उसको क्रेडिट दिया जाएगा, उसकी कमीशन सेल्स मानी जाएगी, या पहला जो क्लिक हुआ था, कोई कुछ कंपनी है, क्योंकि मैं एक एफिलिएट भी हूँ, इन्फ्लुएंसर भी हूँ, तो मुझे पता है, जिस पे पहला क्लिक आया था एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर उसके ऊपर क्रेडिट हो जाती है। जो company to company policy depend करती है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, ये कुकी स्टफिंग वाले फ्रॉड एफिलिएट्स भी होते हैं जो किसी भी गलत टेक्निक के थ्रू वो एफिलिएट लिंक उनके ब्राउज़र में फिट कर देते हैं, जिससे कि दूसरे जो एफिलिएट लिंक्स होते हैं, जो कुकीज़ होती हैं उनकी, वो डिलीट हो जाती हैं। तो उनकी कुकीज़ क्योंकि वहाँ पर है और दूसरे वालों की वहाँ से डिलीट हो गई, क्योंकि सेम कंपनी सेम ब्रांड की अगर कोई कुकी है और दूसरे लिंक के थ्रू भी उनकी कोई कुकी आई तो पहली वाली हट जाती है, तो फिर वहाँ पर उनकी सेल काउंट हो जाएगी। बजाय मेहनत दूसरों ने करी, सब कुछ उन्होंने करा, पर जब उसने बाय करा तो कुकी उस वाले की सेव थी पर्सन की। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये भी होती है इंडस्ट्री के अंदर, बट आज की डेट में चीज़ें इतनी एडवांस हो गई हैं कि उतना ज़्यादा ट्रैकिंग वगैरह सब कुछ ज़्यादा एडवांस हो गया, तो इनसे बचाव ऑलरेडी कंपनियां करती हैं जिनके एफिलिएट प्रोग्राम होते हैं, जिनके एफिलिएट सॉफ्टवेयर्स होते हैं। <clears throat> आगे चलते हैं ट्रेडमार्क वायलेशंस। अब दोस्तों ट्रेडमार्क वायलेशंस क्या है कि बहुत सारे बहुत सारे जो एफिलिएट्स हैं वो ब्रांड के ट्रेडमार्क और या ब्रांड नेम कह लो उनका एडवर्टीजमेंट के अंदर यूज़ करते हैं, जो कि गलत है। क्योंकि अगर आपको गूगल एड्स के थ्रू लाना है, फेसबुक एड्स के थ्रू लाना है, एड्स चलाने हैं, तो अकॉर्डिंग टू प्लेटफॉर्म, जो एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है उनकी पॉलिसीज़ भी और ब्रांड की पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंगली आप जब सेल ला रहे हो, एड चला रहे हो, तो आप ट्रेडमार्क या ब्रांड नेम उसका यूज़ नहीं कर सकते जिसके लिए आप सेल कर रहे हो, ठीक है। तो इस चीज़ का ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। या कुछ लोग क्या करते हैं, सिमिलर डोमेन नेम रख लिया, मान लो एबीसी कंपनी के लिए कर रहे हैं तो एबीसी कंपनी एबीसीडी कंपनी कर लिया, या एबीसी मान लो गूगल डॉट कॉम है तो गूगल डॉट कॉम कर लिया। तो या तो डोमेन में कुछ स्पेलिंग में चेंज कर देते हैं ताकि सामने वाला मिसलीड हो जाए, या फिर वो लैंडिंग पेज सिमिलर सा सिमिलर डिज़ाइन बना लेते हैं तो सामने वालों को लगे अच्छा मैं तो इसकी कंपनी की साइट के ऊपर हूँ। तो बहुत सारे लोग उन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं और उस चीज़ में आगे फंस जाते हैं। अब हम आगे बात करते हैं हमारे लास्ट पॉइंट के ऊपर, सॉरी हमारे सेकंड लास्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि है मोटिवेटिंग एफिलिएट्स। अब एफिलिएट्स को जो मोटिवेट करना भी ना एक तरीके का आप ये समझ सकते हो प्रॉब्लम है, because affiliates ना आपसे सैलरी नहीं लेते। एफिलिएट्स को टाइम टू टाइम आपको मोटिवेशन, पर्क्स, ऑफर्स जिसके अंदर पैसा लगता है वो सब देना पड़ता है ताकि वो आपके संग टिके रहें और सेल्स वगैरह बूस्ट हो। तो ये भी एक तरीके की आ, मतलब मर्चेंट के लिए तो प्रॉब्लम है कि उसको टाइम टू टाइम बहुत सारा पैसा फ्लश आउट करना पड़ता है इन सब चीज़ों के लिए, नहीं तो वो दूसरे ब्रांड की तरफ जा सकते हैं जो ज़्यादा टेम्पटिंग ऑफर्स दे रहे हैं, तो उनको रिटेन करने के लिए करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हमारे लास्ट पॉइंट के ऊपर, लास्ट इशू के ऊपर, जो कि है एफिलिएट मार्केटिंग स्कैम्स। अब यहाँ पर जो एफिलिएट मार्केटिंग के जो स्कैम्स हैं उसके अंदर एफिलिएट्स को इस बात का ध्यान रखना है कि किसी भी एफिलिएट प्रोग्राम को अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो कोई बंदा आपसे कह रहा है कि भाई इसकी ज्वाइनिंग फीस है, तुम मेरे को ज्वाइनिंग फीस दे दो, मैं तुम्हें इस एफिलिएट प्रोग्राम में ज्वाइन करवा दूंगा। तो ऐसे लोगों के चक्कर में नहीं फंसना है। बहुत सारे मिडल मैन और एजेंट्स भी होते हैं, उनके चक्कर में भी नहीं फंसना है। डायरेक्ट आप ब्रांड्स को अप्रोच कर सकते हो, या एफिलिएट नेटवर्क वेबसाइट्स होती है ब्रांडेड, क्योंकि कई कंपनीज उनके थ्रू ही एफिलिएट प्रोग्राम देती हैं, तो आप डायरेक्ट उनके प्लेटफॉर्म पे जाकर रजिस्टर करके अप्रोच कर सकते हो। किसी मिडल मैन एजेंट के चक्कर में मत आइएगा, वरना पैसा फंसना ही फंसना है।
तीसरा है, आप जिस भी ब्रांड के संग जुड़ रहे हो, आप ध्यान उसको अच्छे से उसको देखो, उसकी रेपुटेशन देखो, उसके प्रोडक्ट और सर्विस के बारे में जानो। कई बारी चीज़ें बेच दी जाती हैं और वो होती ही नहीं है, ठीक है, या बिल्कुल ख़राब निकलती हैं। तो इससे क्या होगा, आपकी रेपुटेशन और आपकी मेहनत हर चीज़ ख़राब हो जाएगी। दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जो मर्चेंट और एफिलिएट्स को दोनों के ध्यान रखने पड़ेंगे, ताकि एफिलिएट्स इन चीज़ों से बचें और अपनी सही ब्रांड्स के संग जुड़ के अच्छी टैक्टिक्स अपना के अच्छे कमीशंस कमाएं, लॉन्ग टर्म अपना करियर ग्रो करें। और मर्चेंट्स अपने एफिलिएट प्रोग्राम को अगर ग्रो करना चाहते हैं, उसको हेल्दी रखना चाहते हैं और सेल्स बढ़ाना चाहते हैं, तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। Thank you.